Hello and welcome to Wren and Martin complete grammar series. आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो Wren and Martin के ग्रामर बुक से हम लोग कंप्लीट ग्रामर पढ़ रहे हैं। तो Noun के अंदर आज हम लोग पढ़ेंगे Case. तो Noun देखने में बहुत छोटा सा चीज़ लगता है, बट इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें हमें पढ़नी होती है। पहले तो हम लोगों ने Noun का डेफिनेशन पढ़ा, Noun क्या होता है और Noun कितने प्रकार के होते हैं। साथ ही साथ उसके बाद हमने Noun में जेंडर पढ़ा, नंबर पढ़ा और अब हम पढ़ेंगे Case. तो ये हमारा चैप्टर नंबर एट है। तो जैसा कि मैंने आपको बोला है कि मैं Wren and Martin के ग्रामर बुक से आपको कंप्लीट ग्रामर पढ़ाऊंगा, जैसा कि आपका रिक्वेस्ट भी था और आप लोग बहुत ही सपोर्ट कर रहे हैं, बहुत ही प्यार दे रहे हैं हमारे वीडियोस को। और कभी-कभी जैसे एक दो दिन मैं वीडियो नहीं डाल पाता हूँ तो आप लोग, आप लोगों का क्वेरी रहता है कि सर आप, आ, पर डे आप डेली आप वीडियोस वगैरह डालिए। बट चूँकि, अ, मुझे भी बहुत सारे क्लासेस लेने होते हैं, ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों क्लासेस लेने होते हैं, तो कभी-कभी, अ, due to, uh, that because I am occupied, तो उसके वजह से कभी-कभी एक दो दिन, अ, वीडियोस नहीं आ पाते हैं ना, ठीक है, उसके लिए मैं आपको, अ, सॉरी बोलना चाहता हूँ। बट या कंप्लीट ग्रामर जब मैंने बोला है तो कंप्लीट ग्रामर मैं ज़रूर पढ़ाऊँगा। और चलिए जानते हैं Noun के अंदर Case क्या होता है। मैं आपको एक बार बता देता हूँ कि, अ, Case बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ है Noun के अंदर, बिकॉज इसमें बहुत सारे ऐसे छोटी-छोटी चीज़ें हैं जहाँ से गलतियाँ होने की संभावना होती है और अक्सर ऐसे जगह पे हम फंस जाते हैं। तो मैं आपको बताऊंगा कि Case कितने प्रकार के होते हैं और, अ, सबसे इंपॉर्टेंट Case कौन सा होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ध्यान देना, so it's all about case. अ, तो Case की बात करें तो सबसे पहले मैं आपको दो Case के बारे में बताऊंगा और ये दो Case कौन सा है, एक तो है सब्जेक्टिव Case और एक है ऑब्जेक्टिव Case. तो ध्यान दीजिएगा, जब हम सेंटेंस लिखते हैं तो सेंटेंस में हमारा पहले सब्जेक्ट आता है, सब्जेक्ट के बाद वर्ब आता है और उसके बाद ऑब्जेक्ट आता है, ठीक है। इसके अलावा और भी कई सारी चीज़ें हो सकती है, बट फिलहाल इतना हम जानते हैं कि सेंटेंस में हमें कम से कम सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट मिलता है। अब ध्यान देना, सब्जेक्ट के जगह पे कौन आता है? सब्जेक्ट के जगह पे या तो Noun आएगा या तो प्रोनाउन आएगा। सब्जेक्ट के जगह पे या तो Noun आएगा या तो प्रोनाउन आएगा। ऑब्जेक्ट के जगह पे कौन आता है? ऑब्जेक्ट के जगह पे भी या तो Noun आएगा या तो प्रोनाउन आएगा। तो अगर कोई Noun, अगर कोई Noun सब्जेक्ट के जगह पे आता है तो उसी को हम क्या कहेंगे? सब्जेक्टिव Case. तो किसी भी सेंटेंस में Noun किसी भी पोजीशन पे आ सकते हैं। तो किसी भी सेंटेंस में Noun का कहाँ कहाँ पोजीशन होता है, कहाँ कहाँ Noun को हम यूज करते हैं। तो एक तो Noun को हम यूज करते हैं सब्जेक्ट के जगह पे, और दूसरा हम लोग करते हैं ऑब्जेक्ट के जगह पे। Noun का यूज हम करते हैं ऑब्जेक्ट के जगह पे, ठीक है। तो वैसे और भी Noun के कई सारे पोजीशन है जहां पर हम Noun का यूज करते हैं, बट फिलहाल इतना जानिए कि Noun का यूज हम सब्जेक्ट के जगह पे करते हैं, Noun का यूज हम ऑब्जेक्ट के जगह पे करते हैं। तो सिंपल सा देखो मतलब क्या है, अगर कोई Noun सब्जेक्ट के जगह पे आएगा तो उस Noun को हम सब्जेक्टिव Case बोलेंगे। वो Noun किस Case में होगा? सब्जेक्टिव Case में होगा। और अगर कोई Noun ऑब्जेक्ट के जगह पे आता है और ऑब्जेक्ट का काम करता है तो उस Noun को हम ऑब्जेक्टिव Case में कहेंगे। तो बात आपको समझ में आ रही है? चलिए एग्जाम्पल से समझते हैं। तो ध्यान देना यहां पर एग्जाम्पल क्या है। देखो तो पहला Case हमारा क्या? सब्जेक्टिव Case है। सब्जेक्टिव Case को हम नॉमिनेटिव Case भी कहते हैं, तो कंफ्यूज नहीं होना है। सब्जेक्टिव Case को, सब्जेक्टिव Case को हम नॉमिनेटिव Case भी कहते हैं। तो यहां पर जैसा कि सेंटेंस देखो, एग्जांपल में सेंटेंस क्या है, सेंटेंस है रोहन हेल्प्स देम। तो रोहन कहां पर आया? सब्जेक्ट के जगह पे आया। और हेल्प क्या है? हेल्प यहां पर हमारा सेंटेंस का वर्ब है। और ये देखो एक प्रोनाउन है जो कि ऑब्जेक्ट के जगह पे आया। तो फिलहाल चूंकि हम लोग Case किसके अंदर पढ़ रहे हैं? Noun के अंदर पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो Noun के बारे में चर्चा करेंगे हम लोग। तो इस सेंटेंस में Noun कौन है? इस सेंटेंस में Noun है रोहन। इस सेंटेंस में Noun कौन है? इस सेंटेंस में Noun रोहन है। और रोहन किस जगह पे आ रहा है? सब्जेक्ट के जगह पे आ रहा है। तो हम कह सकते हैं यहां पर जो Noun है ये सब्जेक्टिव Case में है, सब्जेक्टिव Case या फिर नॉमिनेटिव Case कहिए। तो Noun के अंदर एक खासियत क्या होता है कि आप Noun का, Noun का यूज आप किसी भी पोजीशन पे कर लो, सब्जेक्ट के जगह पे कर लो, ऑब्जेक्ट के जगह पे कर लो, Noun अपना फॉर्म कभी चेंज नहीं करता है। जैसे प्रोनाउन क्या होता है, प्रोनाउन अपना फॉर्म चेंज कर लेता है, ठीक है। जैसे अभी यहाँ पर प्रोनाउन क्या देम है, अगर ये देम जो है ना सब्जेक्ट के जगह पे होता तो इसके जगह पे हम दे लिखते हैं, ठीक है। तो देखो दे प्रोनाउन है और ये सब्जेक्ट के जगह पे, अगर ये ऑब्जेक्ट के जगह पे जाएगा तो क्या बन जाएगा, इसका फॉर्म चेंज हो जाएगा, इसका फंक्शन के साथ साथ फॉर्म भी चेंज हो जाता है। बट Noun के साथ क्या कंडीशन है, Noun चेंज नहीं करता, फंक्शन चेंज कर लेगा बट, अ, अपना फॉर्म चेंज नहीं करेगा। जैसे अगर हमने रोहन लिखा तो रोहन क्या है, सब्जेक्ट के जगह पे है, और रोहन अगर ऑब्जेक्ट के जगह पे जाएगा, रोहन अगर ऑब्जेक्ट के जगह पे जाएगा तो भी रोहन ही लिखेंगे यहां पर। हाँ, सब्जेक्ट से ऑब्जेक्ट जरूर बन जाएगा बट इसका फॉर्म चेंज नहीं होगा, ठीक है। तो ये बात आप ध्यान रखिएगा। तो यहां पर ये जो Noun है रोहन, ये किस जगह पे आ रहा है, ये सब्जेक्ट के जगह पे आ रहा है। तो यहां पर हम कह सकते हैं कि यहां पर जो Noun है ये सब्जेक्टिव Case में है। ये किस Case में है, ये सब्जेक्टिव Case में है। बात समझ में आ रही है कि हम सब्जेक्टिव Case किसे कहते हैं या नॉमिनेटिव Case किसे कहते हैं।
देखो सेकंड चीज क्या, अगला चीज जो हमारा अगला केस होगा इसे हम ऑब्जेक्टिव केस कहते हैं। दूसरा जो हमारा केस होगा उसे हम ऑब्जेक्टिव केस कहते हैं। ऑब्जेक्टिव केस का जो दूसरा नाम है इसे एक्यूजेटिव केस भी आप कहते हैं। तो ऑब्जेक्टिव केस को ही एक्यूजेटिव केस कहा जाता है। तो चलिए एग्जाम्पल से समझते हैं। Objective means what? Objective means जब नाउन ऑब्जेक्ट के जगह पे आए। अब एग्जाम्पल में देखो यहाँ पर दे सब्जेक्ट है, लेकिन दे यहाँ पर नाउन नहीं है, ये प्रोनाउन है। उसके बाद वर्ब आ रहा है और उसके बाद देखो रोहन, फिर से यहाँ पर भी रोहन का यूज किया हमने और यहाँ पर भी रोहन को हम यूज कर रहे हैं। तो रोहन यहाँ पर नाउन तो है, नो डाउट रोहन यहाँ पर नाउन तो है, लेकिन किस जगह पे आया, क्या फंक्शन कर रहा है, ऑब्जेक्ट का फंक्शन कर रहा है, ऑब्जेक्ट के प्लेस पे आया है। तो अगर कोई नाउन ऑब्जेक्ट के प्लेस में आता है तो उसको हम ऑब्जेक्टिव केस में कहते हैं, उसको हम ऑब्जेक्टिव केस कहते हैं। क्या कहते हैं उसको? ऑब्जेक्टिव केस कहते हैं। तो बात समझ में आ रही है। तो यहाँ पर हमने क्या देखा, यहाँ पर नाउन सब्जेक्टिव केस में है और यहाँ पर जो नाउन है ये ऑब्जेक्टिव केस में है। यहाँ तक बात आपको समझ में आ गया। चलिए अब आगे जानते हैं अगला केस हमारा क्या है। हाँ, देखो अगला केस क्या है। अगला केस को जानने से पहले आ, मैं एक आपको एक और इंटरेस्टिंग चीज बता देता हूं, ध्यान दीजिएगा। जैसे इस सेंटेंस को हम देखेंगे और इस सेंटेंस में देखो, इस सेंटेंस में क्या है, इस सेंटेंस के अंदर दो दो ऑब्जेक्ट है, इस सेंटेंस के अंदर दो दो ऑब्जेक्ट है। दे सब्जेक्ट है, यहां पर देखो गैप क्या वर्ब है, और रोहन यहां पर ऑब्जेक्ट के जगह पे आया है। लेकिन इसके बाद हम एक और नाउन देख रहे हैं जो कि बॉल है, अ बॉल, तो ये भी ऑब्जेक्ट है। तो ध्यान देना है कि वर्ब के बाद एक के अलावे कभी-कभी दो ऑब्जेक्ट्स भी आ जाते हैं। तो वर्ब के बाद एक ऑब्जेक्ट भी हो सकता है, वर्ब के बाद दो ऑब्जेक्ट भी हो सकता है, मिनिमम एक ऑब्जेक्ट, मैक्सिमम दो ऑब्जेक्ट। तो अगर दो ऑब्जेक्ट आएंगे तो एक बात बिल्कुल ध्यान रखना है कि जब दो ऑब्जेक्ट आएंगे तो उसमें से एक डायरेक्ट ऑब्जेक्ट होगा और एक इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट होगा। तो ध्यान देना यहां पर दो ऑब्जेक्ट है, एक रोहन है और एक अ बॉल है। तो यहां पर जो बॉल है ये डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है, ये जो बॉल है ध्यान देना, ये जो बॉल है ये है डायरेक्ट ऑब्जेक्ट, ये डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है। और यहां पर जो रोहन है ये भी ऑब्जेक्ट है, बट ये है इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट, ये है इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट, ये है इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट। अब डायरेक्ट ऑब्जेक्ट और इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट हम किसे कहते हैं, तो ध्यान देना है जो वर्ब का मीनिंग बताएगा उसे हम डायरेक्ट ऑब्जेक्ट कहते हैं और जो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट का मीनिंग बताएगा उसे हम इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट कहते हैं। देखिए यहां पर समझना है, ध्यान देना, यहाँ पर देखो वर्ब क्या है, वर्ब है गैप। तो उन लोगों ने दिया, अब पूछो क्या दिया, तो यहाँ देने का मीनिंग में क्या रहा है, बॉल। क्या दिया, एक बॉल दिया, ठीक है। तो जो वर्ब का मीनिंग बताएगा उसे हम क्या कहेंगे, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट कहेंगे। बात समझ में आ रही है? तो इसलिए यहाँ पर जो बॉल है ये डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है, क्योंकि ये वर्ब का मीनिंग दे रहा है, क्योंकि ये वर्ब का मीनिंग दे रहा है। लेकिन ये बॉल भाई किसको दिया गया, ये बॉल दिया गया रोहन को, ठीक है। तो यहाँ पर जो वर्ड डायरेक्ट ऑब्जेक्ट का मीनिंग बताए वो इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट होता है। तो ये जो इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट होगा ना, ये डायरेक्ट ऑब्जेक्ट का मीनिंग बताएगा, ये डायरेक्ट ऑब्जेक्ट का मीनिंग बताएगा। बात समझ में आ रही है? तो जो वर्ब का मीनिंग बताए उसको हम डायरेक्ट ऑब्जेक्ट कहते हैं, और जो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट का मीनिंग बताए उसे हम इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट कहते हैं। तो किसी भी सेंटेंस में वर्ब के बाद मिनिमम एक ऑब्जेक्ट आ सकता है, मैक्सिमम दो ऑब्जेक्ट। अगर एक ऑब्जेक्ट आएगा तो वो हंड्रेड परसेंट डायरेक्ट ऑब्जेक्ट होगा, वो कभी भी इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट नहीं होगा। लेकिन अगर दो ऑब्जेक्ट आएँगे तो उसमें से एक डायरेक्ट होगा और एक इनडायरेक्ट होगा। डायरेक्ट ऑब्जेक्ट हम उसे कहेंगे जो डायरेक्टली वर्ब का मीनिंग बताएगा, और जो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट का मीनिंग बताएगा उसे हम इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट कहते हैं। सो I hope कि आपको यहाँ पर इस एग्जाम्पल से समझ में आ गया कि वे लोगों ने दिया भाई क्या दिया, तो ये वर्ब का मीनिंग है, गिव का मीनिंग है, क्या दिया, अब बॉल दिया, तो ये क्या हो गया, ये डायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो गया। भाई किसको दिया गया, रोहन को दिया गया, तो ये डायरेक्ट ऑब्जेक्ट का मीनिंग बता रहा है रोहन, तो रोहन क्या हो गया, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो गया। ये बात क्लियर है। तो बहुत बारीकी वाला चीज़ है और बहुत सिंपल सा चीज़ भी है, बट कभी-कभी हम लोग जब ये इन सारे चीज़ों पे ध्यान नहीं देते हैं तो किसी भी टेस्ट पेपर में क्वेश्चन लगाते समय बहुत सारे गलतियां हमसे हो जाती है। चलिए अब जानते हैं हम अगले केस के बारे में। देखो पहला हमने देखा सब्जेक्टिव केस, फिर ऑब्जेक्टिव केस, और अब है पजेसिव केस। अब देखो क्या है, अब है पजेसिव केस। तो पजेसिव केस हम किसे कहते हैं? पजेसिव केस का दूसरा नाम जेनेटिव भी होता है, हम इसे जेनेटिव केस भी कह सकते हैं, राइट। तो कभी भी पजेसिव केस पता करना हो तो ध्यान दीजिएगा, आपको सवाल करना है किसका, आपको सवाल करना है किसका, और जो किसका का जवाब होगा वही हमारा क्या होगा, पजेसिव केस होगा। यानी नाउन को हम क्या कर देंगे, पजेसिव केस में चेंज कर देंगे। तो सिंपल सा मतलब, जैसे ध्यान देना, जैसे मेरे पास एक, अ, पेन है, एक कलम है, तो मैं पूछूँगा ये किसका कलम है, ये किसका पेन है, तो आप बोलोगे सर आपका। बात समझ में आ रही है? जैसे मैंने बोला राम की कार, किसकी कार, राम की कार, ठीक है। राहुल का घर, पूछो किसका घर, राहुल का घर, तो घर किसको बिलोंग करता है, राहुल को बिलोंग करता है। ये पेन किसको बिलोंग करता है, मुझसे बिलोंग करता है। बात समझ में आ रही है? तो पजेसिव का मतलब हो गया जो पोजीशन बताता हूँ, ध्यान से समझेंगे। It is use to denote possession. देखो पजेसिव से क्या पता चलता है, पोजीशन का पता चलता है। पोजीशन का मतलब होता है अधिकार, या फिर इससे ऑनरशिप का पता चलेगा। ऑनरशिप का मतलब होता है मालिकाना हक। जैसे मैंने बोला राहुल का घर, तो घर का ऑनर कौन है? राहुल है। आ, घर पे मालिकाना हक किसका है? ऑनरशिप किसका है? राहुल का है। अच्छा, इससे बिलोंगिंगनेस भी पता चलेगा। बिलोंगिंगनेस का मतलब कि कोई चीज किस चीज से, किससे संबंध रखता है, कोई चीज किससे संबंध रखता है। जैसे कहने का मतलब है, जैसे मैंने बोला किताब की कवर, तो भाई कवर किसका, कवर किससे बिलोंग करता है? किताब से बिलोंग करता है। तो इसी को हम पजेसिव Case कहते हैं। और इसको पता करने के लिए सिंपल आपको क्वेश्चन करना है किसका, और जो भी रिप्लाई में आएगा वही आपका क्या होगा, पजेसिव Case होगा। तो चलिए यहां पर ध्यान देते हैं, लेकिन किसी भी Noun को पजेसिव Case में हम चेंज कैसे करेंगे? बहुत आसान है। अगर कोई Noun बिना फॉर्म चेंज किए हुए सब्जेक्ट के जगह पे आता है तो वो सब्जेक्टिव Case, और अगर वो बिना फॉर्म चेंज किए ऑब्जेक्ट के जगह पे आता है तो ऑब्जेक्टिव Case. लेकिन पजेसिव Case का कहां पर पोजीशन होता है? पजेसिव Case सेंटेंस में कहीं पर भी आ सकता है, लेकिन पजेसिव Case उसको बनाएंगे कैसे? पजेसिव Case में किसी Noun को पजेसिव Case में कन्वर्ट कैसे करेंगे? बहुत ही सिंपल तरीका है। तो ध्यान दीजिएगा, पजेसिव Case कैसे बनेगा। पजेसिव Case बनाने के लिए हम क्या करते हैं, इसमें अपस्ट्रॉफ एस लगाते हैं। देखो इस तरह से जो हम एस लिखते हैं और एस के ऊपर जो इस तरह से कॉमा लगाते हैं, इसको क्या बोलते हैं? इसको अपस्ट्रॉफ एस बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं? इसको हम अपस्ट्रॉफ एस बोलते हैं, ठीक है। तो इस अपस्ट्रॉफ एस से देखो हिंदी में मीनिंग क्या निकलेगा, का या की या फिर के, जो कि क्या करेगा, यही का की या के क्या करेगा, ये संबंध बताएगा, अधिकार बताएगा, मालिकाना हक बताएगा। और इसी का की के के लिए हम लोग इंग्लिश में क्या करते हैं, ये वाला अपस्ट्रॉफ एस लगाते हैं। हम लोग इसके लिए क्या करते हैं, ये वाला अपस्ट्रॉफ एस लगाते हैं। बात समझ में आ रही है? तो ध्यान देना यहाँ पर, जैसे मैं बोल रहा हूं this is Rohan's car, this is Rohan's car. अब देखो रोहन यहां पर Noun है, रोहन यहां पर Noun है, और इस Noun में देखो, इस Noun में यहां पर अपस्ट्रॉफ एस का प्रयोग किया गया है, इस Noun में यहां पर अपस्ट्रॉफ एस का प्रयोग किया गया है। तो इसका क्या मतलब है कि इसको हम लोगों ने पजेसिव Case में चेंज कर दिया। तो कभी भी कोई भी Noun हो और उस Noun, उस Noun में अगर हम लोग उस Noun में ये वाला अपस्ट्रॉफ एस लगा देंगे, ये वाला अपस्ट्रॉफ एस लगा देंगे, या फिर किसी भी Noun में आपको ये अपस्ट्रॉफ एस लगा हुआ मिल जाए, तो समझ लेना कि ये जो है ना, ये पजेसिव Case है। ये Noun किस Case में है? ये Noun पजेसिव Case में है। बात समझ में आ रही है? तो यहां पर, हाँ, यहां पर देखो Noun कौन है, रोहन है। और क्या इसमें अपस्ट्रॉफ एस लगा हुआ है? जी सर बिल्कुल लगा हुआ है। तो हम बोल रहे हैं कि यह रोहन की कार है, यह कार किसकी है? अब क्वेश्चन आपको करना है किसकी है, तो आंसर में क्या मिलेगा, रोहन मिलेगा। ठीक है, मैंने क्या बोला, क्वेश्चन हमेशा करना किसका या किसकी या किसके, तो जो रिप्लाई आएगा वही आपका पॉजिटिव केस होगा। तो यहाँ पर देखो रोहन Noun तो है, बट ये किस केस में यूज हुआ है? ये यूज हुआ है पॉजेसिव केस में, ये यूज हुआ है पॉजेसिव केस में। किस केस में यूज हुआ है? पॉजेसिव केस में यूज हुआ है। बात समझ में आ रही है? यहाँ तक ये बात क्लियर है? चलिए बहुत बढ़िया। लेकिन एक चीज ध्यान देना है कि यहां पर मैंने आपको क्या बोला कि कभी भी का, की और के आएगा तो ये क्या करता है, यही पोजीशन बताता है, यही संबंध बताता है, अधिकार बताता है। तो मैंने क्या बताया कि इसके लिए मैंने आपको बताया, हाँ भाई मुझे फिर से लिखना पड़ेगा, का, की और के। तो इसके लिए देखो क्या क्या कर सकते हैं आप। देखो पहला चीज तो है कि इस का, की, के के लिए हम क्या करते हैं, अपस्ट्रॉफ एस लगाते हैं, ठीक है। और दूसरा तरीका यह है कि हम प्रेपोजिशन का भी इस्तेमाल करके इस चीज को बता सकते हैं। तो इस का, की, के के लिए दूसरा चीज क्या है, आप इसके लिए प्रेपोजिशन ऑफ का भी यूज कर सकते हो, आप इसके लिए प्रेपोजिशन ऑफ का भी यूज कर सकते हो। तो इससे पता चलता है कि यहां पर हम ये जो लिखा हुआ है दिस इज रोहन्स कार, इसको हम एक और तरीके से लिख सकते हैं, इसको हम एक और तरीके से लिख सकते हैं। कैसे लिख सकते हैं? This is the car of, this is the car of Rohan. तो देखो यहां पर हम ऑफ का भी प्रयोग करके इस बात को हम ऐसे समझा सकते हैं, ठीक है। दिस इज रोहन्स कार या फिर this is the car of Rohan. तो सिंपल सा मतलब है, एक चीज, अ, एक एग्जांपल मैं और यहां पढ़ लेता हूं। जैसे हमने लिखा राम की पुस्तक, तो आप इसको दो तरीके से, अ, बता सकते हो इंग्लिश में। दो तरीका क्या है, एक तो हमने सीधे तौर पे ऐसे अपस्ट्रॉफ एस का प्रयोग कर लिया, राम्स बुक, और दूसरा हम यहाँ पर ऑफ का भी यूज कर सकते हैं। तो ऑफ का जब यूज करोगे, देखो ये आपका है Noun वन और ये आपका है Noun टू। जब आप ऑफ का प्रयोग करोगे तो Noun टू को पहले रखना और Noun वन को बाद में रखना। जैसे इसी बात को, जैसे हमने लिखा राम्स बुक, अगर हमें इसी बात को इसी की के लिए हम अपस्ट्रॉफ एस ना लगा करके हम अगर ऑफ लगाते हैं तो कैसे बनाएंगे, द बुक of Ram. तो आप इस बात को ऐसे भी बता सकते हो। यहां पर आप, यहां पर आप, अ, प्रीपोजिशन ऑफ भी लगा सकते हो, बट क्या करना पड़ेगा, देखो Noun टू पहले आ गया और Noun वन बाद में है। तो इस तरह के, अ, इन दोनों ही तरीके से आप इसको पजेसिव Case में बता सकते हो। आई होप कि यहाँ तक बात आपको समझ में आ गया, ठीक है। हाँ, हम लोग Wren and Martin के बुक से पढ़ रहे हैं। तो अगर आप अपने ग्रामर को ठीक करना चाहते हो तो ग्रामर के लिए सबसे बेस्ट बुक माना जाता है Wren and Martin का, ठीक है। और इसीलिए बच्चों के बीच में, अ, बहुत डिमांड होता है, टीचर्स के बीच में भी डिमांड होता है इस बुक का। तो बहुत सारे लोगों का रिक्वेस्ट था सर कि आप Wren and Martin के बुक से ग्रामर पढ़ाइए, तो मैं पढ़ा रहा हूँ और आपको बिल्कुल सिंपल तरीके से समझा रहा हूँ, इसको और सिंप्लीफाई करके समझा रहा हूँ ताकि आपको बात बहुत आसानी से समझ में आ जाए। चलिए अब जानते हैं, तो आई होप कि आपको पजेसिव Case के बारे में पता चल गया, जिसे हम जेनेटिव Case भी कहते हैं। तो किस तरह से आप किसी Noun को, आ, आप उसको पजेसिव Case में चेंज कर सकते हो, ठीक है। अब आइए जानते हैं formation of possessive case. Possessive case को बनाते कैसे? फॉर्मेशन का मतलब होता है बनाना होता है। पजेसिव Case को हम बनाते कैसे? Formation of the possessive case, तो ध्यान देना। तो अभी मैंने आपको क्या बताया कि इसका दो तरीका होता है, एक तो आप अपस्ट्रोफ एस लगा दो और एक ऑफ लगा दो। तो ज़्यादातर किसका हम यूज़ करते हैं? अपस्ट्रोफ एस का यूज़ करते हैं, ठीक है। ऑफ का भी यूज़ करते हैं, बट कहाँ पर हम अपस्ट्रोफ का करेंगे और कहाँ पर ऑफ का करेंगे, चलो इसको भी जानते हैं हम लोग। तो आइए पहला चीज़ देखो क्या है, in singular nouns the possessive case is formed by adding apostrophe s to the noun. अब देखो सिंपल सा तरीका क्या है, एग्जांपल से मैं समझाऊंगा। अगर कहीं पर Noun अगर सिंगुलर है तो सिंगुलर Noun में आपको अगर उसको पजेसिव Case में चेंज करना है तो आपको केवल उसमें अपस्ट्रोफ एस लगा देना है। ऐसे अपस्ट्रोफ वाला ऊपर में ये कॉमा लगाना है और फिर एस लगाना है ऐसे। तो देखो यहां पर एग्जाम्पल से हम समझते हैं। यहां पर देखो, अ, बॉय क्या है, बॉय एक सिंगुलर Noun है, बॉय एक सिंगुलर Noun है। बॉय यहां पर क्या है, बॉय एक सिंगुलर Noun है, सिंगुलर Noun है। तो यहां पर मैं क्या बोलना चाहता हूं, लड़का का किताब, किसका बुक, किसका किताब, लड़का का किताब। तो यहां पर हमने क्या किया, यहां पर अपस्ट्रोफ एस लगाया, ठीक है। अच्छा, राजा का क्राउन, तो किंग्स क्राउन, बात समझ में आ रही है। तो अगर सिंगुलर हो, सिंगुलर का मतलब एक हो, तो आपको क्या करना है, उस Noun में केवल अपस्ट्रोफ एस लगा देना है। जैसे हमने क्या बोला, लड़का का किताब। अब देखो लड़का बॉय क्या है, सिंगुलर है, तो सिंगुलर है तो आप केवल क्या करो, यहां पर अपस्ट्रोफ एस लगा दो और उसके बाद जो Noun है उसको लिख दो आप, तो बॉयज बुक हो गया। बात समझ में आ रही है? तो पहला चीज तो ये, पहला नियम आपको ये ध्यान में रखना है। देखो नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट है सेकंड नंबर चीज देखो क्या है, when a plural noun, हाँ, when a plural noun ends in s, जब कोई प्लूरल Noun का अंत होगा एस से। देखो जब हम किसी Noun को सिंगुलर से प्लूरल बनाते हैं तो उस Noun को हम सिंगुलर से प्लूरल कैसे बनाते हैं, मैंने आपको नंबर वाले टॉपिक में बताया था। तो जब हम किसी Noun में एस या ई एस लगा देते हैं तो वो Noun क्या होता है, प्लूरल बन जाता है। जैसे अगर मुझे बोलना पड़े एक लड़का, ठीक है, मैंने बोला लड़का, तो लड़का का मतलब कितना हो गया, एक लड़का हुआ। लेकिन अगर मैं बोलता हूं लड़के, अगर मैं बोलता हूं लड़के, तो लड़के का मतलब क्या हो गया, एक से ज्यादा हो गया। तो यहां पर अगर एक लड़का है तो हमने, हम क्या लिखेंगे, बॉय लिखेंगे। हम क्या लिखेंगे, बॉय लिखेंगे। और एक से ज्यादा लड़का होगा तो हम क्या करेंगे, बॉयज लिखेंगे। तो यहां बॉयज में जो आप एस देख रहे हो, ये वाला जो एस है, बिल्कुल ध्यान दीजिएगा, यहां पर बॉयज में जो एस देख रहे हो, ये वाला एस अपस्ट्रॉफ का एस नहीं है, ये वाला जो एस है ना प्लूरल का एस है, एक लड़का के लिए बॉय और एक से अधिक लड़का के लिए बॉयज। अब देखो प्रॉब्लम ये होता है यहां पर कि देखिए बॉय में पहले से तो एस नहीं है, यानी ये सिंगुलर है, और इसको जब पजेसिव Case में चेंज करेंगे तो यहां पर हम अपस्ट्रॉफ एस लगा देंगे ऐसे। लेकिन यहां पर देखो, यहां पर बॉयज जब हम लिख रहे हैं तो बॉयज में एस पहले से है, लेकिन क्या यहां पर हम इस तरह से अपस्ट्रॉफ एस लगा दें क्या हम, देखो ये चीज तो चलेगा, ये चीज तो चलेगा, लेकिन किसी Noun में आपको एस पहले से मिल सकता है और उसके बाद आप वहां पर अपस्ट्रॉफ एस वाला एस फिर से लगा देते हो, तो क्या ये चलेगा? दो डबल एस के बीच में ऐसे हम कॉमा लगा देते हैं तो क्या चलेगा? ये बिल्कुल नहीं चलेगा। इससे आपको हिसिंग साउंड मिलेगा, सांप वगैरह हिसिंग करता ना, तो हिसिंग साउंड को आपको अवॉइड करना है। कभी-कभी किसी Noun में आपको पहले से एस मिल जाएगा, वो एस या तो प्लूरल का होगा या फिर वो एस उसके नाम के साथ पहले से जुड़ा होगा। तो अगर किसी वर्ड, किसी Noun के लास्ट में एस पहले से होगा तो वहां पर ध्यान रखना है कि वहां पर आप अपस्ट्रॉफ यानी ये वाला फॉर्मेट को यूज नहीं करेंगे, क्योंकि इससे हिसिंग साउंड निकलता है। बात समझ में आ रही है? तो इसमें हमें क्या करना है, तो ऐसे स्थिति में आपको कुछ नहीं करना है। ऐसे स्थिति में जैसे मान के चलो हमने यहां पर बॉय लिखा, बॉयज लिखा, यहां पर एस पहले से है, तो पहले से जब एस रहेगा तो यहां पर आपको केवल ये वाला कॉमा लगा देना है, केवल ये वाला कॉमा लगा देना है बस, ठीक है, केवल ये वाला कॉमा लगा देना है बस, ये तरीका सही होगा। तो चलिए एग्जाम्पल से जानते हैं। देखिए यहां पर बोल रहे हैं लड़का का किताब, यहां पर बोल रहे हैं लड़का का किताब, यानी एक लड़का है। तो जब एक लड़का है तो यहां पर केवल, यहां पर हमने क्या किया, अपस्ट्रॉफ कॉमा के साथ एस लगाया।
लेकिन यहां पर बोल रहे हैं लड़कों का किताब, यहां पर बोल रहे हैं लड़कों का किताब। लड़कों का मतलब क्या हो गया, एक से ज्यादा हो गया। तो यहां पर देखो एस पहले से है, और जब एस पहले से रहेगा तो आपको कुछ नहीं करना है, केवल यहां पर ये वाला कॉमा लगा देना है, बस केवल यहां पर कॉमा लगा देना है। आई होप कि आपको ये बात समझ में आ गया होगा। यहां से क्वेश्चन बहुत सारे बनते हैं, इसलिए मैंने थोड़ा टाइम लेकर के इस चीज को समझाया। चलिए अब अगला फॉर्मेशन जानते हैं। देखो अगला फॉर्मेशन क्या है, अगले फॉर्मेशन के बारे में जानते हैं। हाँ ध्यान दीजिएगा, देखिए when a noun is plural but does not end in s, तो देखिए ऐसा जरूरी नहीं है कि सबके सभी Noun जिसका अगर हम प्लूरल बनाएंगे तो उसमें एस या ई एस होगा। जनरली किसी सिंगुलर Noun को आप अगर प्लूरल Noun में चेंज कर रहे हो तो आप उसमें एस या ई एस लगाते हो। लेकिन कुछ Noun के प्लूरल जो होते हैं ना, कुछ Noun के प्लूरल फॉर्म अलग से होते हैं, यानी उसमें आप एस या ई एस नहीं लगा सकते हो, यानी कि वैसे Noun पहले से ही प्लूरल होते हैं। तो कुछ Noun आपको प्लूरल मिलेंगे लेकिन उसके लास्ट में आपको एस या ई एस नहीं मिलेगा। तो जब लास्ट में एस या ई एस नहीं मिलेगा तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। केवल हमें क्या करना है, अगर एस या ई एस नहीं मिलेगा, देखो अगर एस या ई एस पहले से नहीं मिलेगा तो हम उसमें ये वाला फॉर्मेट यूज करेंगे, ठीक है। और अगर एस पहले से मिल जाएगा तो क्या करेंगे, उस एस को रहने देंगे और उस एस के लास्ट में बस ये कॉमा लगा देंगे, बस ऐसा कर देंगे। किसको नहीं करना है, अवॉइड किसको करना है, इसको अवॉइड करना है, इसको अवॉइड करना है, इसको अवॉइड करना है, ठीक है। ये रहेगा सिंगुलर Noun के साथ, ये रहेगा प्लूरल Noun के साथ जिसके लास्ट में एस है, या कोई ऐसा Noun जो या तो सिंगुलर या तो प्लूरल है लेकिन उसके लास्ट में एस है, तो उसमें आपको क्या करना है, केवल एस के लास्ट में बस एक कॉमा लगाने से काम चल जाता है। बात समझ में आ रही है? तो ध्यान देना, यहां पर देखो एग्जाम्पल क्या है। यहां पर एग्जाम्पल है बच्चों की किताब, यहां पर बच्चा का नहीं, बच्चों की किताब, बच्चों की किताब। तो ध्यान देना, जब एक बच्चा होता है तो इसको हम इंग्लिश में चाइल्ड लिखते हैं। क्या लिखते हैं? चाइल्ड लिखते हैं। लेकिन जब एक से ज्यादा बच्चे होते हैं तो इसके लिए हम इंग्लिश में चिल्ड्रन लिखते हैं। क्या लिखते हैं? चिल्ड्रन लिखते हैं। अब ध्यान देना, ऐसा नहीं है कि चाइल्ड को जब आप एक से ज्यादा बनाना है, प्लूरल बनाना है, तो आप ऐसा कभी भी नहीं कर सकते हैं कि आप चाइल्ड में एस लगा देंगे और ये आपका प्लूरल बन जाएगा। ऐसा कुछ नहीं होता है, क्योंकि चाइल्ड का जो प्लूरल Noun होता है ना, वो चिल्ड्रन होता है, तो अलग से हम इसमें एस या ई एस नहीं लगाएंगे। तो सिंपल सी बात है, जब इसमें एस या ई एस पहले से नहीं है तो हमें सिर्फ ये वाले फॉर्मेट को यूज करना है। तो देखो यहां पर क्या हमने किया, चिल्ड्रेंस बुक्स, चिल्ड्रन बुक्स। अब देखो मेन भी क्या प्लूरल है, एक आदमी को मैन बोलते हैं और एक से अधिक को मेन बोलते हैं, एम ई एन बोलते हैं। तो यहां पर भी हमने क्या किया, ये ये वाले फॉर्मेट का यूज किया, ये वाले फॉर्मेट का यूज किया। बात समझ में आ रही है? चलिए आगे का चीज जानते हैं, हाँ ध्यान देना, अ Noun और a title consist of several words. तो कभी-कभी क्या होगा, कोई Noun या कोई टाइटल ऐसा होगा ना जिसके साथ और भी कई सारे वर्ड्स जुड़े होंगे। तो सिंगल अगर एक वर्ड का Noun हो तो वहाँ पर बहुत आसानी से हम अपस्ट्रॉफ एस लगा सकते हैं। लेकिन सर कभी-कभी Noun, अ, ग्रुप ऑफ वर्ड्स के रूप में आता है, कभी-कभी Noun जो होते हैं ना वो एक शब्द के नहीं होते, एक फ्रेज के रूप में आता है, यानी उस Noun या टाइटल के साथ और भी वर्ड्स जुड़े हुए होते हैं। तो वैसे स्थिति में हम अपस्ट्रॉफ एस कहाँ लगाएँगे, किस वर्ड के साथ लगाएँगे, चलिए मैं आपको बताता हूँ, ध्यान देना। ऐसे स्थिति में आपको क्या करना है, देखो the king of Bhutan's visit, तो यहाँ पर केवल किंग नहीं है, अगर केवल किंग होता तो वहाँ पर हम किंग्स कर देते हैं अपस्ट्रॉफ एस लगाकर। The prime minister of India speech, तो यहाँ पर केवल प्राइम मिनिस्टर नहीं है, इसके साथ और भी चीजें लगी हुई हैं। तो वैसे स्थिति में क्या करेंगे, वैसे स्थिति में आपको सेकेंड Noun में, जो सेकेंड Noun होगा ना उसमें आपको अपस्ट्रॉफ एस लगाना है। तो पहला Noun तो किंग हो गया, दूसरा Noun कौन है, भूटान है। पहला Noun क्या हो गया, प्राइम मिनिस्टर हो गया, और दूसरा Noun क्या है, इंडिया है। तो जब इस तरह से आपको मिलेगा तो आपको अपस्ट्रॉफ एस जो है ना वो सेकेंड Noun में लगाना है, यानी इसमें हम किंग में और यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर में नहीं लगाएँगे। हमने यहाँ पर कहाँ लगाया, भूटान में, तो यहाँ लगाना होगा the king of Bhutan visit, और यहाँ the prime minister of, the prime ministers नहीं करना है, the prime minister of India यहाँ सेकंड Noun में लगाना है। बात समझ में आ रही है? तो ये छोटी-छोटी चीजें हैं जो हमें कंफ्यूज करती है। अगर आप पहले से इसके बारे में नहीं जानोगे ना तो बहुत दिक्कत आपके लिए क्रिएट कर सकता है। आप एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन आपके गलत हो जाएँगे या सेंटेंस इंप्रूवमेंट वगैरह के क्वेश्चन मिल जाए तो बहुत ही कंफ्यूजन फिर आपका होगा। अगर ये सारी चीज़ को अगर आप समझ लेते हैं तो Noun आपके लिए आसान हो जाता है। चलिए अब आगे देखिए, ध्यान दीजिएगा, Nouns in apposition, nouns in apposition, apposition हम किसे कहते हैं, तो ध्यान दीजिएगा एपोजिशन देखो, जब दो Noun आपस में एक साथ रहते हैं, जब दो Noun को आपस में यूज किए गए हैं एक साथ नेक्स्ट टू ईच अदर, और उसमें से एक Noun जो होगा ना दूसरे Noun को डिस्क्राइब कर रहा होगा। जैसे दो Noun back to back use हुए, जैसे दो Noun back to back use हुए, और इसमें दोनों Noun जो होगा ना वो सेम पर्सन या सेम थिंग के बारे में बात करेगा, और उसमें एक Noun होगा ना किसी दूसरे Noun को क्या करेगा, एक्सप्लेन करेगा, उसके मीनिंग को क्या करेगा, डिस्क्राइब करेगा और या फिर उसे एक्सप्लेन करेगा। यानी ये दोनों ही Noun एक ही व्यक्ति या वस्तु से रिलेटेड होगा, ठीक है। तो इसमें एक Noun जो होगा ना उसे हम क्या बोलते हैं, उसमें दूसरे वाले Noun को हम क्या बोलते हैं, एपोजिशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, एपोजिशन बोलते हैं।
तो चलिए एग्जाम्पल से मैं आपको समझाता हूं एपोजिशन, तो ध्यान देना। यहां पर एग्जाम्पल है रोहन्स, देखो अगर मुझे लिखना है रोहन्स, रोहन का बेस्ट फ्रेंड, हाँ देखो रोहन का बेस्ट फ्रेंड, रोहन का बेस्ट फ्रेंड, तो हमने क्या लिखा? या फिर मुझे लिखना रोहन की कार, मुझे लिखना रोहन की कार, तो हमने क्या किया? रोहन्स कार लिखा। यहाँ पर हमने क्या किया? रोहन्स कार लिखा। लेकिन यहां पर देखो हम क्या बोल रहे हैं, रोहन, और इसके तुरंत बाद फिर से मैं Noun लिख रहा हूं माय फ्रेंड। अब ध्यान देना यहां पर दो Noun है, रोहन भी है और माय फ्रेंड भी है। तो आप मुझे बताना मैं फ्रेंड किसको बोल रहा हूं? मैं फ्रेंड रोहन के बारे में ही बोल रहा हूं, यानी रोहन ही मेरा मित्र है। तो यहां पर दो noun back to back use हुए और ये दोनों Noun एक ही व्यक्ति है कि नहीं? ये रोहन भी वही व्यक्ति है, ये फ्रेंड भी वही व्यक्ति है, दो अलग अलग व्यक्ति नहीं कि रोहन अलग है और फ्रेंड अलग है, यानी रोहन को ही मैं फ्रेंड कह रहा हूं। और ये क्या कर रहा है एक तरह से, आगे इसके ठीक बाद आकर के अगर कोई Noun या कोई ग्रुप ऑफ वर्ड्स अपने से पहले आने वाले Noun को डिस्क्राइब करता है, उसी के मीनिंग को एक्सप्लेन करता है या उसी में कुछ नया इंफॉर्मेशन जोड़ता है, तो इस वाले Noun को हम क्या बोलेंगे? इस वाले Noun को, इस वाले Noun को हम बोलेंगे एपोजिशन। इसी को हम क्या बोलेंगे? एपोजिशन। ठीक है, तो जैसे मैंने बोला Sachin Tendulkar the master blaster, the master blaster क्या कर रहे हैं? ये एपोजिशन के रूप में यूज कर रहे हैं सचिन तेंदुलकर के साथ। ये द मास्टर ब्लास्टर किसको डिस्क्राइब कर रहा है? सचिन को डिस्क्राइब कर रहा है। Mahatma Gandhi the father of nation, the father of nation हम किसको बोल रहे हैं, किनको बोल रहे हैं? महात्मा गांधी को बोल रहे हैं। तो वापस क्या कर रहे हैं, वर्ड उसी को डिस्क्राइब कर रहा है। बात समझ में आ रही है? तो इसी को हम क्या बोलते हैं? इसी को हम बोलते हैं एपोजिशन। तो अगर एपोजिशन कहीं पर आ जाए, अगर एपोजिशन आ जाए तो हम अपोस्ट्रोफ, अपोस्ट्रोफ एस जो होता है ना, कहाँ लगाएंगे? तो यहां पर कंफ्यूजन क्रिएट करेगा आपके लिए। केवल अकेले एक Noun आए ना तो आप वहां पर अपोस्ट्रोफ एस लगा सकते हो बहुत आसानी से, लेकिन उसके बाद फिर से एक Noun आ जाए और उसी व्यक्ति के बारे में हो, उसी वस्तु के बारे में हो, तो यहां थोड़ा सा कंफ्यूजन होता है कि हम अपोस्ट्रोफ एस कहां लगाएं। तो चलिए एग्जाम्पल से समझते हैं। देखो पहला एग्जाम्पल में Rohan's my best friend car, यानी रोहन जो कि मेरे सबसे अच्छे मित्र है उसकी कार, ठीक है। तो यहां पर हम अपोस्ट्रोफ एस कहां लगाएं, रोहन के साथ लगाएं या फ्रेंड के साथ लगाएं? तो यहां पर देखो रोहन के साथ लगाया हुआ, जो कि बिल्कुल गलत है। ये वाला एग्जाम्पल बिल्कुल गलत है, इनकरेक्ट है। लेकिन हमें क्या करना है, हमें इस स्थिति में अपोस्ट्रोफ एस एपोजिशन के साथ लगाना है। तो देखो ये हमारा Noun है।
और इस Noun का एपोजिशन कौन है? फ्रेंड है। इस Noun का एपोजिशन कौन है? फ्रेंड है। तो यहाँ पर फ्रेंड क्या है? एपोजिशन है। Noun है लेकिन एपोजिशन के जगह पे आया है। ये किसके जगह पे आया? एपोजिशन के जगह पे आया। तो हमें क्या करना है, हमें अपोस्ट्रोफ एस जो है ना वो एपोजिशन के साथ लगाना है। तो देखो एपोजिशन के साथ यहाँ पर लगाया गया, तो ये बिल्कुल सही है। ये तरीका, ये लिखने का तरीका क्या करेक्ट है, ये बिल्कुल सही है। बात समझ में आ रहा है? चलिए बहुत बढ़िया। अब देखिए आगे की चीज हम जानते हैं। हाँ, अब बात करेंगे कॉमन पोजीशन के बारे में, बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज है। देखो कॉमन पोजीशन क्या होता है। सपोज कि यहां पर एक वस्तु है, ठीक है, यहां पर एक वस्तु है और इसी वस्तु पे दो दो व्यक्ति का अधिकार है। ये वस्तु दो दो व्यक्ति से बिलोंग करता है। जैसे मान के चलो इस वस्तु पे अगर राम का अगर अधिकार है तो इसी वस्तु पे श्याम का भी अधिकार है। अगर ये वस्तु राम से रिलेट करता है तो यही वस्तु श्याम से भी रिलेट करता है, दोनों से रिलेट करता है। तो जब एक ही चीज पे अगर दो दो व्यक्ति का अगर अधिकार हो, दो दो व्यक्ति का पोजीशन हो, तो इसको हम बोलते हैं कॉमन पोजीशन, इसको हम बोलते हैं कॉमन पोजीशन, इसको हम बोलते हैं कॉमन पोजीशन। बात समझ में आ रही है? तो अगर जब दो Noun एंड से जुड़ा होगा और दोनों Noun क्या करेगा, कॉमन पोजीशन बताएगा, तो वैसे स्थिति में हम अपोस्ट्रोफ एस कहां लगाएंगे? केवल एक Noun में लगाएंगे, दोनों Noun में लगाएंगे, या फिर पहले वाले Noun में लगाएंगे, या आखिरी वाले Noun में लगाएंगे। तो यहां पर कंफ्यूजन होता है। ये चीज आपको समझने के लिए, ये चीज आपको समझना बहुत जरूरी है। तो ध्यान दीजिएगा, अगर दो Noun एंड से जुड़ा हो, दो Noun, दो Noun एंड से जुड़ा हो और दोनों मिलकर के कॉमन पोजीशन के बारे में बात कर रहा हूं, तो वैसे स्थिति में जो अपोस्ट्रोफ एस है ना वो दोनों में नहीं लगाएंगे, बल्कि जो लास्ट वाला Noun होगा उसमें लगाएंगे, यानी इसमें लगाएंगे, इसमें लगाएंगे, इसमें लगाएंगे। बात समझ में आ रहा है? तो यहां पर ध्यान देना है, रोहन एंड प्रिया, जैसे मान के चलो हम लोग एक कंडीशन, देखो चीजों को समझने के लिए या समझाने के लिए मैं यहां पर एक कंडीशन देता हूं। कंडीशन क्या है? If they are husband and wife, मान के चलो कि रोहन और प्रिया जो है ये दोनों हस्बैंड एंड वाइफ है, ये दोनों मैरिड कपल है और ये दोनों हस्बैंड एंड वाइफ है। तो जब मैं बोल रहा हूं रोहन और प्रिया के बच्चे, भाई किनके बच्चे? रोहन और प्रिया के बच्चे। तो अब मुझे बताइएगा, अब मुझे ये बताइएगा कि जो बच्चे प्रिया के हैं क्या वही बच्चे रोहन के भी हैं?
भाई वही बच्चे रोहन के भी हैं। अब दोनों हस्बैंड वाइफ है तो ऐसा थोड़े है कि प्रिया के बच्चे कहीं और से और के होंगे और रोहन के बच्चे कहीं और के होंगे। तो सेम बच्चे पे दोनों का अधिकार है, दोनों का रिलेशन है, यानी कि कैसा सेंस बन रहा है कॉमन पोजीशन का। तो जब कॉमन पोजीशन का सेंस बनता है तो हम दोनों Noun में, दोनों ही Noun में अपॉस्ट्रोफ एस कभी भी नहीं लगाएंगे, ये गलत हो जाएगा, ये इनकरेक्ट है। बल्कि हम क्या करेंगे, दोनों Noun एंड से जुड़ा होगा और लास्ट वाले यानी सेकंड Noun में अपॉस्ट्रोफ एस लगाएंगे, यानी केवल इसमें लगाएंगे, केवल यहां पर लगाएंगे, ठीक है। तो ये वाला बिल्कुल करेक्ट है, ये बिल्कुल सही है। कंडीशन मैंने इसलिए दिया ताकि आपको समझ में आए कि यहां पर मैं बात कॉमन पोजीशन की कर रहा हूं। बात समझ में आ गई? चलिए ठीक है। अब देखिए, अब बात करते हैं सेपरेट पोजीशन। सेपरेट पोजीशन देखो क्या होता है, सेपरेट पोजीशन। अब ये कॉमन पोजीशन नहीं है, सेपरेट पोजीशन है। जैसे कि अब ये दो वस्तु है, ये दो वस्तु है, एक वस्तु पे राम का अधिकार है और इस दूसरे वस्तु पे श्याम का अधिकार है। अब बताओ क्या एक ही वस्तु पे दोनों का अधिकार है? नहीं ना, दोनों के अलग-अलग वस्तु पे अधिकार है। तो जब दोनों के अलग-अलग वस्तु पे अधिकार है, पोजीशन है, तो इसी को हम बोलते हैं सेपरेट पोजीशन। तो अगर जब सेपरेट पोजीशन रहेगा तो हम अपॉस्ट्रोफ एस कहां लगाएंगे? तो सबसे पहली बात, सेपरेट पोजीशन में आपको Noun मिलेगा, बैक टू बैक Noun मिलेगा। हो सकता है ये कॉमा से अगर आगे बढ़े या फिर एंड इसके साथ रहे, तो ऐसे कंडीशन में हम अपॉस्ट्रोफ एस कहां लगाएंगे? ऐसे कंडीशन में हम अपॉस्ट्रोफ एस कहां लगाएंगे? तो सेपरेट पोजीशन के Case में आपको दोनों ही Noun के साथ अपॉस्ट्रोफ एस लगाना है, यहां भी लगाना है और यहां भी लगाना है, दोनों जगह लगाना है, दोनों जगह लगाना है। बात समझ में आ रही है? तो ध्यान दीजिएगा, देखो यहां पर कंडीशन क्या है, if they are not husband and wife. मान के चलो कि अगर रोहन और प्रिया ये दोनों हस्बैंड वाइफ नहीं है, ठीक है, हो सकता है कि रोहन किसी और का हस्बैंड होगा, प्रिया किसी और की वाइफ होगी, बट रोहन एंड प्रिया आपस में हस्बैंड वाइफ नहीं है। तो यहां पर हम बोल रहे हैं कि रोहन और प्रिया के बच्चे मेरे पास पढ़ने आते हैं, तो इसका मतलब क्या हुआ, रोहन के अलग बच्चे हैं और प्रिया के अलग बच्चे हैं या दोनों के सेम बच्चे हैं? तो आप बोलोगे कि सर अगर दोनों हस्बैंड वाइफ नहीं है तो रोहन के अलग बच्चे हैं और प्रिया के अलग बच्चे हैं, तो इसका मतलब क्या हो गया, कॉमन नहीं, इसका मतलब सेपरेट हो गया, सेपरेट। तो जब सेपरेट पोजीशन का जब यहां पर Case बने तो ध्यान दीजिएगा, आपको दोनों ही Noun के साथ, दोनों ही Noun के साथ आपको एपोस्ट्रोफ एस लगाना पड़ेगा, यानी ये वाला तरीका बिल्कुल सही है। लेकिन यहां जब सेपरेट पोजीशन का मामला बन रहा है तो ऐसा हम कभी नहीं करेंगे कि केवल हम सेकेंड Noun में एपोस्ट्रोफ एस लगाएंगे और फर्स्ट में नहीं लगाएंगे, क्योंकि ऐसा करने से पता है ये मीनिंग किसका देगा, ये मीनिंग कॉमन पोजीशन का देगा। तो इसलिए इस कंडीशन में ये सेकंड वाले सेंटेंस, ये सेकंड वाले चीज लिखना बिल्कुल गलत है, ये वाला सही होगा। बात सबको समझ में आ गई? चलिए बहुत बढ़िया।
अब जानते हैं, देखिए तो ये तो फॉर्मेशन के बारे में था कि कहाँ कहाँ हम अपस्ट्रोफ एस लगाएंगे, कैसे लगाएंगे, किस पोजीशन पे लगाएंगे। अब बात करते हैं यूज ऑफ पजेसिव Case. तो पजेसिव Case का यूज हम कहाँ कहाँ करते हैं, पजेसिव Case का यूज हम कहाँ कहाँ करते हैं। तो पहला चीज देखो, ध्यान देना, इन लिविंग थिंग्स। सबसे पहले बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत इंपॉर्टेंट चीज मैं बता रहा हूं, यहां से क्वेश्चन बिल्कुल आता ही आता है एग्जाम में, ध्यान दीजिएगा। ये जो अपस्ट्रोफ एस है ना, ये जो अपस्ट्रोफ एस है, इसका यूज जो है हम लिविंग के साथ करते हैं। किसके साथ करते हैं? लिविंग के साथ करते हैं। इसका यूज आप जनरली नॉन लिविंग के साथ नहीं करोगे, इसका यूज नॉन लिविंग के साथ नहीं करोगे। आप कभी भी डायरेक्टली नॉन लिविंग चीजों के साथ ये वाला यानी कि अपस्ट्रोफ एस का यूज नहीं करोगे, क्योंकि अपस्ट्रोफ एस बना है किसके लिए? लिविंग के लिए बना है। नॉन लिविंग पे जनरली हम अपस्ट्रोफ एस नहीं लगाते हैं। ये बात बिल्कुल ध्यान में रखना, क्योंकि यहां से बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। चलिए तो ध्यान देना, देखो in living things but not in non living things. तो अपस्ट्रोफ एस जो है वो लिविंग थिंग्स में लगाते हैं, लेकिन जनरली हम नॉन लिविंग के साथ हम नहीं लगाते हैं। चलिए एग्जाम्पल से समझते हैं, बहुत ही, अ, इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल मैं आपको बताऊंगा जिससे ये पॉइंट आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो ध्यान देना, जैसे हमने लिखा राम्स बुक, यानी कि हमने यहां पर क्या बोला, राम की पुस्तक। तो यहां राम कैसा व्यक्ति है, लिविंग है या नॉन लिविंग है? आप कहोगे सर कि राम लिविंग है, तो लिविंग के साथ अगर आप अपस्ट्रोफ एस लगाते हो तो गलत नहीं होता, तो ये सही है, ये बिल्कुल सही है। लिविंग के साथ अगर आप अपस्ट्रोफ एस लगाते हो कोई दिक्कत नहीं है। और मैंने आपको बताया कि आप अगर पजेसिव, पजेसिव Case अगर आप अपस्ट्रोफ एस से बता सकते हो तो कहीं ना कहीं आप ऑफ से भी बता सकते हो, ऑफ से भी बता सकते हो। तो ऑफ का जो यूज होता है ना, ऑफ का यूज हम लिविंग के साथ, देखो मैं फिर से बताता हूं, देखो अपस्ट्रोफ एस का यूज हम लिविंग के साथ, लिविंग के साथ करते हैं और नॉन लिविंग के साथ, नॉन लिविंग के साथ हम नहीं करते हैं। लेकिन ये चीज हम ऑफ से भी बता सकते हैं। तो ऑफ का जो यूज है ना दोनों जगह होता है। ऑफ का यूज आप लिविंग के लिए भी कर सकते हो, ऑफ का यूज आप नॉन लिविंग के लिए भी कर सकते हो। इसका यूज दोनों जगह होगा, लिविंग और नॉन लिविंग दोनों जगह। तो जैसा कि हमने बोला राम की पुस्तक, तो इसको हमने क्या बोला, राम्स बुक।
तो हम इसको ऐसे भी तो बोल सकते हैं, हम इसको ऑफ का प्रयोग करके भी तो बता सकते हैं, the book of Ram, the book of Ram. और इस तरीके से ये भी एक्सप्रेशन सही है और ये भी सही है, दोनों सही है। बात समझ में आ गया। अब चलिए इधर कुछ एग्जाम्पल लिखा हुआ है, इधर के एग्जाम्पल से समझते हैं। द बुक्स कवर, भाई किसकी कवर? बुक की। किसकी कि, आ, किसकी कवर? किताब की कवर, बुक की कवर। तो यहां पर देखो बुक क्या है, बुक लिविंग है या नॉन लिविंग है? आप कहोगे सर बुक नॉन लिविंग है। तो मैंने क्या बताया, नॉन लिविंग के साथ आप ये अपस्ट्रॉफ एस नहीं लगा सकते हो, नॉन लिविंग के साथ आप ये अपस्ट्रॉफ एस नहीं लगा सकते हो, ठीक है। तो इसलिए द बुक्स कवर बोलना बिल्कुल गलत है, बुक्स कवर बोलना बिल्कुल गलत है, आप इसको इस तरह से एक्सप्रेस नहीं कर सकते हो। बल्कि हमें अगर इस बात को बताना होगा तो हम यहां पर प्रीपोजिशन ऑफ का यूज करेंगे। तो the cover of the book, ये तरीका सही है। तो यहां लिविंग के साथ अपस्ट्रॉफ एस भी चल जाएगा और ऑफ का प्रयोग भी चल जाएगा, लेकिन नॉन लिविंग के साथ अपस्ट्रॉफ एस कभी नहीं चलेगा, ये नहीं चलेगा, लेकिन ऑफ जरूर चलेगा, ऑफ जरूर चलेगा। बात आपको समझ में आ रहा है? तो ऐसे क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। जैसे हमने लिखा, जैसे हमने लिखा द, द टेबल्स लेग, यानी जो टेबल है ना उसका पैर, द टेबल्स लेग। अब मुझे बताना क्या ये सही है? द टेबल्स लेग लिखना सही है? सर बिल्कुल भी सही नहीं है। क्यों? क्योंकि टेबल क्या नॉन लिविंग है, नॉन लिविंग के साथ हम अपस्ट्रॉफ एस नहीं लिख सकते हैं। तो इसको कैसे बताएं हम? इसको बताने के लिए बोलना पड़ेगा, यानी प्रीपोजिशन ऑफ लगाना पड़ेगा। The leg of the table, the leg of the table, ये तरीका सही है, ये सही है, ठीक है। बात समझ में आ रही है? चलिए बहुत बढ़िया। हाँ आगे क्या चीज जानते हैं। तो अभी अभी मैंने क्या बताया कि अपस्ट्रॉफ एस का यूज आप नॉन लिविंग के साथ नहीं कर सकते, ठीक, बिल्कुल सही। लेकिन आप कहीं कहीं पर आप नॉन लिविंग के साथ आप अपस्ट्रॉफ एस का यूज आप देखोगे और वो बिल्कुल भी सही होता है, वो बिल्कुल सही होता है। भाई ऐसा कैसे होता है? उसके साथ कुछ स्पेशल कंडीशन अप्लाइड रहता है, तभी ऐसा होता है कि हम नॉन लिविंग के साथ भी ये अपस्ट्रॉफ एस का यूज करते हैं। जैसे ध्यान दीजिएगा, अगर कोई पर्सोनिफाइड ऑब्जेक्ट्स हो, पर्सोनिफाइड ऑब्जेक्ट हम किसे कहते हैं? आप लिटरेचर वगैरह में पढ़े होंगे पर्सोनिफिकेशन के बारे में। पर्सोनिफिकेशन देखो क्या होता है या पर्सोनिफाइड ऑब्जेक्ट क्या होता है। जब आप नॉन लिविंग चीज़ों को लिविंग की तरह ट्रीट करते हैं, जब आप नॉन लिविंग चीज़ों को लिविंग की तरह ट्रीट करते हैं तो उसी को हम क्या बोलते हैं? पर्सोनिफिकेशन बोलते हैं, पर्सोनिफाइड बोलते हैं। अब जैसे आपको मैं बोलूँगा सूरज आग बरसा रहा है, आजकल सूरज आग बरसा रहा है। अब सूरज तो कोई लिविंग थिंग नहीं है कि वो आग बरसाएगा, लेकिन हम ऐसा क्यों बोल रहे हैं? हम ऐसा बोल रहे हैं क्योंकि उसको हम लिविंग की तरह ट्रीट कर रहे हैं। बात समझ में आ रही है आपको? ठीक है। जैसे कई सारे एग्जाम्पल है, जैसे हमने बोला ड्यूटीज कॉल, यानी ड्यूटी की बुलावा। भाई ड्यूटी कोई लिविंग थोड़े कि हमें बुलाएगा, हमें इनवाइट करेगा, नहीं ना, लेकिन फिर भी हम इस तरह से बात कर रहे हैं। जैसे ध्यान देना, मैं एक और बहुत बेहतरीन एग्जाम्पल देता हूं। जब मैं आधी रात को उस गांव में गया तो मैंने देखा कि पूरा गांव सो रहा था। भाई गांव कोई लिविंग चीज थोड़े के सोने का काम करेगा, स्लीप करने के काम, सोने का काम कौन करेगा? वहां के लोग करेंगे। लेकिन हमने क्या बोला? हमने बोला पूरा गांव सो रहा था। तो एक्शन कौन करता है, एक्टिविटी कौन करता है? जो लिविंग होता है। बट गांव तो लिविंग नहीं है, लेकिन फिर भी हम कभी-कभी नॉन लिविंग के साथ हम इस तरह से ट्रीट करके बोलते हैं कि जैसे मानो कि वो लिविंग है, तो जब भी आप नॉन लिविंग को लिविंग मान के चलते हो तो उसी को हम बोलते हैं परसोनिफाई करना, यानी परसोनिफाइड ऑब्जेक्ट्स रहेंगे ना, तो उसमें आप अपस्ट्रॉफ एस लगाओगे तो गलत नहीं होगा। जैसे एग्जाम्पल से देखिए, जैसे हमने बोला नेचर्स लॉज, भाई प्रकृति के जो कानून होते हैं ना, बड़ा डेंजरस होता है, ठीक है। तो नेचर देखो क्या है, नेचर, नेचर्स लॉ, नेचर तो नॉन लिविंग है, लेकिन फिर भी हम इसमें अपस्ट्रॉफ एस इसलिए लगा रहे हैं, हम मान के चल रहे हैं कि नेचर क्या है, नेचर को लिविंग चीज है, ठीक है। ड्यूटीज कॉल, ड्यूटी को भी हम लिविंग मान के चल रहे हैं। डेथ्स डोर, भाई मौत का दरवाजा है ना। डेथ कम्स टू एवरीवन, अब डेथ कैसे चल करके आता है, अपने पैरों पे चल के आता है, लेकिन हम लोग ऐसा ट्रीट करते हैं, ठीक है। हाँ, तो ये सारे क्या है, देखो ये सभी नॉन लिविंग है और ये सभी में हम यहाँ सभी में अपस्ट्रॉफ एस लगा रहे हैं, तो यहाँ अपस्ट्रॉफ एस लगाना गलत नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर सभी जगह क्या है, ये Noun पर्सोनिफाइड है। तो पर्सोनिफाइड नाउन्स के साथ अगर आप अपस्ट्रॉफ एस लगाते हो तो गलत नहीं होगा। चलिए उसके बाद हम अगला यूज जानते हैं। कोई भी noun, nouns denoting time, place, space और वेट, कोई भी ऐसा Noun हो, मैं नॉन लिविंग Noun की बात कर रहा हूं, कोई भी ऐसा नॉन लिविंग Noun है जिससे हमें टाइम के बारे में पता चलता है, या जिससे हमें किसी प्लेस के बारे में पता चले, या जिससे हमें स्पेस के बारे में पता चले, या जिससे हमें वेट के बारे में पता चले, तो वैसे Noun में भी अगर आप ये वाला अपस्ट्रॉफ एस लगा दोगे तो गलत नहीं होगा, तो गलत नहीं होगा। बात समझ में आ रही है? चलिए एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे मैंने बोला a week's holiday, a week's holiday का मतलब एक सप्ताह का हॉलीडे। भाई आप बोलोगे वीक तो कोई नॉन लिविंग चीज है, तो नॉन लिविंग में तो हम अपस्ट्रॉफ एस नहीं लगाते हैं, हमें ऐसे बोलना चाहिए the holiday of a week.
ठीक है, ध्यान दीजिएगा नॉन लिविंग है, लेकिन क्या वीक से हमें टाइम के बारे में पता नहीं चल रहा है? जी बिल्कुल, वीक किस वीक से हमें पता चल रहा है कि वो टाइम बता रहा है, तो इसलिए टाइम बता रहा है तो हम यहाँ पर अपस्ट्रोफ एस लगा देंगे तो गलत नहीं होगा। उसके बाद इंडियाज पॉपुलेशन, अब देखो इंडिया क्या, इंडिया प्लेस है, तो प्लेस बताने वाले वर्ड के साथ भी अगर आप अपस्ट्रोफ एस लगाओगे तो गलत नहीं होगा। उसके बाद देखो क्या, अ फुट्स लेंथ, यानी एक फुट का लेंथ, एक फुट का लेंथ। अब देखो अ फुट लेंथ क्या बता रहे हैं, स्पेस बता रहे हैं, भाई कितना का स्पेस है, एक फुट का स्पेस है, तो यहाँ पर हम लगा दिए अपस्ट्रोफ एस, गलत नहीं होगा, क्यों? क्योंकि ये स्पेस बता रहा है। उसके बाद देखो अ टन वेट, कितना का वेट, कितना का वजन, एक टन का वजन, एक टन का वेट। तो हमने टन के साथ अपस्ट्रोफ एस क्यों लगाया, क्योंकि ये वेट बता रहा है। बात समझ में आ रही है? तो कोई भी ऐसा Noun जो कि नॉन लिविंग हो और जिससे टाइम, प्लेस, स्पेस या वेट के बारे में पता चले, अगर आप उसके साथ अपस्ट्रोफ एस लगा देते हो तो वो गलत नहीं माना जाएगा। बात समझ में आ रही है? देखो नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट क्या है, हाँ देखो in some phrases and idiomatic expressions. अच्छा, इडियम्स के बारे में आप जानते हो, जिसे हम हिंदी में मुहावरा कहते हैं। तो इडियम्स ऐसे ग्रुप ऑफ वर्ड्स होते हैं, ऐसे ग्रुप ऑफ वर्ड्स को कहते हैं जिसका लिटरल मीनिंग नहीं होता है, मतलब शब्द लिखे कुछ और होते हैं और उसका मीनिंग कुछ और निकलता है, उसे हम क्या बोलते हैं, इडियम बोलते हैं। तो इंग्लिश में कुछ कुछ इडियम्स ऐसे हैं जिनमें आपको अपस्ट्रोफ एस पहले से लगा हुआ मिलेगा, जिनमें आपको अपस्ट्रोफ एस पहले से लगा हुआ मिलेगा, और जहां पर पहले से चीजें लगी हुई होती है ना, उसके साथ हम छेड़छाड़ नहीं करते हैं और ज़्यादा क्वेश्चन नहीं करते हैं कि यहाँ पर कैसे आपने अपस्ट्रोफ एस लगा दिया, यहाँ क्यों नहीं लगाया, ठीक है। तो ये सारे इडियम्स के बारे में आपको पता होना चाहिए और पढ़ते पढ़ते वो चीज़ें पता हो जाती है, तो ध्यान देना। जैसे to his heart's content, to his heart contents मतलब एज मच एज, इसका मतलब होता है एज मच एज, जितना आप चाहो उतना, जैसे जितना खाओ उतना, जितना खा सकते हो, जितना खाना चाहते हो खाओ, तो you can eat to your heart's content. Heart's content मतलब दिल को संतुष्टि मिलना चाहिए। तो देखो ये क्या है, ये इडियम है। अब ये इडियम है तो इसलिए यहाँ पर हम, इसलिए यहाँ पर हम अपस्ट्रोफ एस लगा रहे हैं। उसके बाद क्या, एट हिज विट्स एंड, यहाँ विट्स में लगा रहे हैं, ये भी एक इडियम है। तो at once, at one wits end का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है कि जब आप बिल्कुल कंफ्यूज हो जाते हैं, आपकी बुद्धि भ्रष्ट हो जाती है, आपके दिमाग काम नहीं करती है, तो ये क्या इडियम है। A stone's throw, stone's throw का मतलब होता है वेरी नियर। आप तो बोलोगे सर स्टोन तो यहाँ पर नॉन लिविंग है, लेकिन नॉन लिविंग में आपने कैसे लगा दिया? ये स्टोन को ना तो आपने परसोनिफाई किया, ना तो टाइम बता रहा, ना तो प्लेस बता रहा है, ठीक है, तो फिर यहाँ पर कैसे लगा दिया? यहाँ पर हमने लगाया नहीं, बल्कि ये चीज़ पहले से लगा हुआ रहता है। इस इडियम में आपको अपस्ट्रोफ एस पहले से लगा हुआ मिलेगा। तो इसलिए कुछ ऐसे इडियमेटिक एक्सप्रेशंस इंग्लिश में है जहां पर आपको अपस्ट्रोफ एस पहले से लगा हुआ मिलेगा, तो आप उसके साथ छेड़छाड़ मत करना, मतलब वो चीज़ वहां पर सही माना जाता है, वहां पर ज़्यादा क्वेश्चन हम नहीं करते हैं। हाँ।
देखो नेक्स्ट क्या है, in the names of celestial bodies, तो जितने भी सेलेस्टियल बॉडीज है, तो सेलेस्टियल बॉडीज, अ, कोई भी ऐसा Noun जिससे हमें सेलेस्टियल बॉडीज के बारे में पता चले। भाई सेलेस्टियल बॉडीज क्या होते हैं, जिसको हम हेवनली बॉडीज भी बोलते हैं, यानी कोई भी ऐसे ऑब्जेक्ट्स, कोई भी ऐसे चीज़ जो कि स्पेस में पाए जाते हैं, जो कि अंतरिक्ष में पाए जाते हैं, उसको हम सेलेस्टियल बॉडीज बोलते हैं, ठीक है, हेवनली बॉडी भी कह सकते हैं। तो जो भी चीज़, अ, आपके, अ, स्पेस में पाए जाते हैं उसके साथ अगर आप अपस्ट्रोफ एस लगाओगे तो गलत नहीं होगा। अगर आप हेवनली बॉडीज के साथ अपस्ट्रोफ एस लगाओगे तो गलत नहीं होगा। जैसे हमने बोला द सन्स रेज, सूर्य की किरण, सूर्य की किरणें, तो सन क्या है, सन कहाँ मिलता है भाई, स्पेस में मिलेगा, तो सन एक सेलेस्टियल बॉडी है। तो सेलेस्टियल बॉडी है तो अगर आप इसमें ये लगा देते हो तो गलत नहीं होता, ये सही है। बात समझ में आ रही है? हाँ। द मून्स प्रेजेंस, चाँद की उपस्थिति, तो मून क्या है, सेलेस्टियल बॉडी है, तो यहाँ पर भी हम अपस्ट्रोफ एस लगा देंगे तो गलत नहीं होगा। तो ये बात आपको समझ में आ गया, चीजें आपको समझ में आ गया, चलिए बहुत बढ़िया। अब देखिए आगे क्या है। हाँ बहुत इंटरेस्टिंग चीज है, आ, यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। Consecutive position, consecutive position, consecutive का मतलब क्या होता है, एक के बाद बैक टू बैक आना। कंसेक्यूटिव का मतलब होता है बैक टू बैक। तो देखो क्या हम back to back apostrophe S लगा सकते हैं? हमने एक बार लगाया, फिर से, आ, फिर से हमने लगा दिया, क्या हम back to back apostrophe S लगा सकते हैं? बैक टू बैक क्या हम अपस्ट्रोफ एस लगा सकते हैं? तो इसी के बारे में हम जानेंगे। इसी को बोलते हैं, आ, इसी को हम बोलते हैं कंटिन्यूअस पोजीशन या कंसेक्यूटिव पोजीशन हम बोलते हैं। तो आइए जानते हैं, एग्जाम्पल से समझेंगे इसको। तो देखिए एग्जाम्पल क्या है, माय फ्रेंड्स ब्रदर्स मैरिज, मेरे दोस्त की, मेरे दोस्त के भाई की शादी, मेरे दोस्त की भाई की शादी। भाई दोस्त किसका, मेरा, और नहीं फ्रेंड, अ, फ्रेंड किसके, मेरे, और भाई किसके, फ्रेंड के, और फ्रेंड, अ, और उसके भाई का क्या, मैरिज। तो यहाँ पर देखो बैक टू बैक पोजीशन आ रहा है, बैक टू बैक पोजीशन आ रहा है, यानी इसी को हम बोलते हैं कंसेक्यूटिव पोजीशन बोलते हैं। तो यहाँ पर हम कर क्या रहे हैं, इस कंसेक्यूटिव पोजीशन में हम कर क्या रहे हैं, यहाँ पर बैक टू बैक दो दो बार अपस्ट्रोफ एस लग गया, बैक टू बैक दो दो बार अपस्ट्रोफ एस लग गया। तो क्या हम बैक टू बैक दो दो बार अपस्ट्रोफ एस लगा सकते हैं? बिल्कुल भी नहीं, ये गलत माना जाता है, ऐसा हम कभी भी नहीं कर सकते हैं। तो इस एक्सप्रेशन को फिर कैसे लिखा जाए, इसका लिखने का सही तरीका क्या होता है? तो सही तरीका देखो क्या होगा, सही तरीका ये होगा कि आपको जो लास्ट वाले जो Noun है, लास्ट वाले Noun कौन है, ये मैरिज है, जो लास्ट वाले Noun होगा ना उसको आपको पहले लिखना है, उसको पहले लिखना है। पहले हमने लिख दिया, पहले हमने लिख दिया, और इस चीज को एज इट इज रखना है, इसको एज इट इज रखना है, और फिर क्या करना है, यहां से आपको अपस्ट्रोफ एस हटा देना है। यानी केवल ध्यान रहे कि हमें एक बार में एक ही अपस्ट्रोफ एस का यूज करना है, एक ही अपस्ट्रोफ एस का यूज करना है। तो इसलिए यहां पर हम केवल यूज करेंगे अपस्ट्रोफ एस। तो ये एक्सप्रेशन बिल्कुल भी गलत है। ये जो एक्सप्रेशन आप देख रहे हैं माय फ्रेंड्स ब्रदर्स मैरिज, दो दो बार जो बैक टू बैक कंसेक्यूटिव आप यहाँ पर अपस्ट्रोफ एस यूज कर रहे हैं, ये बिल्कुल गलत है। सही तरीका क्या होगा, the marriage of my friend's brother, ये तरीका सही होगा, ये तरीका सही होगा। बात समझ में आ रही है? हाँ चलिए, बात आपको समझ में आ गई ना। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, अ, पोजिशन। देखिए ध्यान दीजिएगा, ये जो अपस्ट्रोफ एस के बारे में हम पढ़ रहे हैं, ये देखने में बहुत छोटी चीज़ है, बहुत छोटी चीज़ है, लेकिन बहुत सारा कन्फ्यूजन का, बहुत सारे कन्फ्यूजन का को जन्म दे देता है ये। तो अगर आप इन सारे चीज़ों पे छोटी-छोटी बातों का, छोटी-छोटी बातों का ये जो डाउट है आप इसको क्लियर करके नहीं रखेंगे तो आप कभी भी ये नहीं सोच सकते हैं कि हम कंपटीशन के एग्जाम में बैठेंगे, किसी भी टेस्ट में बैठेंगे और हमारा स्कोर बहुत अच्छा हो जाएगा। ऐसा नहीं होगा। आपको यहाँ पर इन छोटी-छोटी बातों पे ध्यान देना पड़ेगा। तो बात आपको समझ में आ गई? हाँ चलिए, तो ये रहा आपका केस। Noun के अंदर जो हम केस पढ़ रहे थे ये हो गया कंप्लीट। Noun के अंदर केस भी हो गया कंप्लीट। अब हम अगले चैप्टर पढ़ेंगे अगले वीडियो में, अगला चैप्टर हम शुरू करेंगे। तो आई होप कि अब आपको सभी चीज़ें बहुत बढ़िया से समझ में आ गया। अब आपको केस से रिलेटेड या Noun से रिलेटेड कोई भी डाउट नहीं रहेगा, क्योंकि Noun के अंदर जितने भी चीज़ें थे मैंने सभी चीज़ को यहाँ पर कवर किया। तो Wren and Martin के बुक से अगर आप अपना ग्रामर कंप्लीट करना चाहते हैं तो मैंने, मैं पहले ही आपको बताया कि मैं आपको कंप्लीट ग्रामर पढ़ाऊंगा इस बुक से, और इसका मैं सेपरेट प्लेलिस्ट बना रखा हूँ। तो अगर आपको चैप्टर वाइज चैप्टर देखने हैं, शुरू से देखने हैं, तो प्लीज़ आप प्लेलिस्ट में जाइए। आपको Wren and Martin का मैं एक सेपरेट प्लेलिस्ट बना दिया हूँ, और अभी तक हम लोग आठ चैप्टर पढ़ चुके हैं। ये आठवां चैप्टर है आज का वीडियो आपका। अगले क्लास में हम लोग नाइन्थ चैप्टर पढ़ेंगे, नाइन्थ चैप्टर पढ़ेंगे। तो जितने भी प्रीवियस वीडियोज जो आपने अभी तक नहीं देखा तो आप जाकर देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में आपको वीडियोस मिल जाएंगे। तो कैसा लगा आज का सेशन आपको, कैसा लगा आज का वीडियो आपको, आप हमें कमेंट में लिखकर ज़रूर बताएं, अपना वैल्यूएबल फीडबैक ज़रूर दें, क्योंकि आपके फीडबैक बहुत हमें हेल्प करती है कि हमें और क्या इंप्रूव करने चाहिए। तो बिल्कुल आप बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। मिलेंगे आपसे Wren and Martin के ग्रामर बुक से अगले चैप्टर में। Till then it's a good bye.